नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका affairs cloud में। तो दोस्तों, रूस के साथ तनाव को देखते हुए अमेरिका ने अपने परमाणु बॉम्बर को रोमानिया में यूक्रेन की सीमा के पास उड़ाया है और यूक्रेन में जारी जंग के बीच रूस के राष्ट्रपति व्लादिमीर पुतिन ने नाटो देशों को परमाणु मिसाइलों की धमकी दी है। और पुतिन की इस धमकी को आप लोग हल्के में मत लीजिए, क्योंकि पुतिन ने जो कहा है वो यूक्रेन में आप सब देख रहे हैं। तो चलिए दोस्तों, बिना आपका समय बर्बाद किए वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। दरअसल दोस्तों, यूक्रेन में चल रही जंग के बीच रूसी राष्ट्रपति व्लादिमीर पुतिन के नाटो देशों के परमाणु धमकी दिए जाने के बाद अमेरिकी वायुसेना भी अलर्ट मोड में चल रही है और अमेरिका ने तनाव के बीच यूक्रेन की सीमा के पास रोमानिया में अपने परमाणु बॉम्बर बी 52 को उड़ाकर रूस को सख्त संदेश भेजा है। और अमेरिका ने इस दौरान जर्मनी और रोमानिया की सेना के साथ अभ्यास भी किया है और माना यह भी जा रहा है कि अमेरिका ने इस अभ्यास के ज़रिए रूस के खिलाफ एकजुटता का प्रदर्शन किया है। वहीं दोनों देशों के बीच जारी जंग के दौरान रूस की वायुसेना यूक्रेन के हवाई इलाके पर अपनी बादशाहत स्थापित करना चाहती है और नाटो के एयर कमांड के अधिकारी जनरल ने कहा है कि एक साथ प्रशिक्षण करने का उद्देश्य यह बताना था कि नाटो की प्रतिरक्षा करने की क्षमता का कोई मुकाबला नहीं है। और इसी बीच अमेरिकी खुफिया एजेंसियों का अनुमान है कि रूस के 200 सैनिक यूक्रेन में मारे गए हैं और अमेरिका का मानना है कि यूक्रेन के लोगों का मनोबल तोड़ने के लिए रूस और ज़्यादा घातक हथियार तैनात कर सकता है। वहीं कोल्ड वार के जमाने के अमेरिका के बी 52 बम वर्षक विमान ने अपनी पहली उड़ान 1950 के दशक में भरी थी और इसके बाद बॉम्बर्स में कई अपग्रेड वर्जन आज भी अमेरिकी वायुसेना में बमबारी की कमान संभाले हुए हैं। और इस बम वर्षक विमान ने अपनी सटीक बमबारी से इराक, सीरिया, अफ़गानिस्तान और वियतनाम के युद्धों में अपनी दमदार ताकत का लोहा मनवाया है। बी 52 बॉम्बर एक बार में सत्तर हज़ार पाउंड के पेलोड को लेकर बारह हज़ार आठ सौ चौहत्तर किलोमीटर तक की दूरी तक उड़ान भर सकता है और यह विमान अपने हमले से किसी बड़े शहर को तबाह करने की क्षमता भी रखता है और यह बॉम्बर परमाणु बम गिराने की भी ताकत रखता है और इसलिए इसकी महाविनाशक विमानों में गणना होती है। अब आप लोगों का क्या कहना है अमेरिका के बी 52 बॉम्बर को यूक्रेन की सीमा के पास उड़ाने पर? कमेंट में ज़रूर बताएँ और लाइक, शेयर, सब्सक्राइब करके बेल वाले आइकन को ज़रूर प्रेस करें ताकि डिफेंस से जुड़ी खबरें आप तक पहुँचती रहें। धन्यवाद।